पंज सूब्यां दी विदान सभा चोणा दली तरीखां दा आज एहलान हो चुके है पंजाब देविचे 14 फरवरी नू वोटा पहन गयां जद की 10 मार्च नू नतीजियां दा एहलान होवेगा जियां एकी जनवरी तो नामजदगियां शुरूख हो नहीं थाई जनवरी ताकर नामजदगियां पर यहां जा सकना इसोगा जा इसलिए नहाली 10 जा जा रहे नव fácil नामजदगियां दी पठाल होवेगा तरीखा दा एलान हो चुकिया है पंजाब दे विच वी चौना होनी आने ते पंजाब दियां जड़ियां तरीखा निकली आने होता रे टीवी स्क्रीन से तो नदा सने आ 14 फरवरी नू पंजाब दे विच पैन गया वोटा 10 मार्च नू नतीजियां दा होवेगा एलान हुन उल्टी किती शुरू हो चुकी है पंजाब दानसवा चौना दोजार भाई एक गेड़ दे विच चौना दा कम ने परे चाड़े आ जावेगा 14 फरवरी नू वोटिंग होवेगी 10 मार्च नू नतीजिय कोशित कारते थे जानगे Дेनाली तो अनदास दी नामजदिगे आपकी जनरी टो शुरू होनीता घे एठाई जनरी ताक चलन गया जहादकि कती जनरी ताक नामजदिगे आपकस लह सकनगे कैंडिडेट एहम गलना तो अनुद आसरे हैं रैलियां दे उपपर रोकदा भी एलान करते था किया है इलेक्शन कमीशन भूलो 15 जनवरी थाक मुकमल तोर दे उपपर पमंदी रहेगी रैलियां दे उपर हाँ वर्चूल रैलियां यानि की इंटरनेट दे रही रैलियां कर सकंगे उम्मीदवार ताएन एक कुछ अहम कलना कुछ खास कलना पंजाब दांसाबाच चौना दोहजार बाई दे ली चौन नगाड़ा बच चुकिया है कौन जितेगा चौना दाय मिला किस दिस सिर्थ सजेगा ताज दस तरीख नुता सारा कुछ होजेगा साफ दस मार्च नुआंगे नतीजे पर वोटां दा दिन जहां वोट दी चोट देनाल तुसी चुनना है अपना उमीदवार सो तरीख कर लो नोट 14 फरवरी नु होवेगी वोटिंग एक को दिन दे विच सारा कम पूरा कार ले जावेगा वोटां दा उस तो पहला नॉमिनेशन्स बढ़िया हम होंदिया ने 21 तो लेके ठाई जनवरी तक नामजद्गियां दा चलेगा दौर कती जनवरी तक कैंडिडेट अपनी नामजद्गी वापस ला सकनगे तरपरदेश पंजग बादेश नेएट नेएट जनवरी इसेंड पंजग बादेश संग्यां नीवरी 21 जनवरी लाग्ट जनवरी 28 January Scrutiny of nominations 29th January And Last Date of Withdrawal of Candidature 31st January And Date of Poll 14th February That is Monday So on 7th March, all polling will be over And the date of counting is 10th March 2022 That is Thursday